नमश्कार दोस्तो स्वागतः आपका एकपर फिd सेहमिंडिया एजुकैशन यूट्व चैनल पे दोस्तो एकपर फिD सेहमिंडिया एजुकैशन आपके लिए ज्ब से रिटीड अपडेट ले ले कừa आए हैं इस वीडियो में जो है हम लोग के साथ सात्थ टीचिंग और न होने जा रहे हैं तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब बैल बटन को जरूर कीजेगा ताकि जब भी हम लोग वीडियो की अपडेट्स लेके आए हिमाजल के जोब की तो आपके तक जो है इन टाइम पहुन सके यह जो जो फार्मसिस्ट, लेंग्वेज टीचर, शास्तरी और पलंबर के लिए वेकेंसी आउट हुई है इस वेकेंसी को जो है जुटोग, कैंट जो की कैंटेनमेंट बोर्ड है हमाजल परदेश के जिला सोलन में उर में जो है भरा जा रहा है इन वेकेंसी जो को है जो रेगुलर ब प्रोवेशन पे रखा जाएगा लेकिन प्रोवेशन पे भी जो है आपको अब जो है ऐसा नहीं है कि पहले लोर ग्रेट पे दिया जायता था जैसे कि पहले और फिर बाद में हाई ग्रेट पे दिया जाता था प्रोवेशन में भी आपको जो है सेम ही सररी दी जाएगी बस प्रवेशन में इतना होता है कि आपका जो work performance उसको check किया जाता है और आपका जो काम करने का तरिक्का और आपका जो characters रहता है काम करने के लिए उसी को जो है उसी की report जो है Suprevation में लिए जाती है उसके बाद जो है अगर आपकी satisfactory performance रहती है तो आपकी सेवाओं को जो है permanent कर दिया जाता है तो ये rule जो है इस board में follow होने वाला है तो पहली JBT की post के लिए बात करें तो JBT की एक post के लिए भरतिया निकलिया जिसमें की OBC की एक post रहेगी 21-30 साल के candidate इस post के लिए apply कर सकते हैं फार्मसिस्ट की एक post रहेगी या general category के लिए रहने वाली है 21-30 इस post के लिए apply कर सकते हैं LTE के लिए भी एक post के लिए भरती है 21-30 साल के candidate इस post के लिए apply कर सकते हैं इस notification में जो है एक point लगा हमें इसके बारे में आप ध्यान से इस videos को जरूर देखें क्यूंकि अगर आप application form को जो है सही तरीके से नहीं बढ़ते हैं तो आपका जो candidature है इसमें reject होगा और process के बारे में अगर आपको complete knowledge नहीं मिलेगी तो आप इधर उधर भढ़कते रहेंगे कि कैसे आप इस post के लिए apply करेंगे तो उसके बारे में आपको जो है जानकारी नहीं मिलेगी तो इसमें सबसे पहले qualification की बात करें तो jbt के लिए अगर आप इसमें से किसी भी qualification को जो है fulfill करते हैं और का मतलब होता है कि आप दोनों में से या इन सभी में से कोई भी एक criteria को आ जो है jbt post के लिए अनिवारी रहेगा बाकी इसमें से आप कोई भी एक criteria को qualification को fulfill करते हैं तो आप इस post के लिए eligible होंगे इसके बाद फार्मसिस्ट की पोस्ट के लिए बात करें तो फार्मसिस्ट की पोस्ट के लिए जो है प्लस टू साइंस वाले candidate जिनोंने या डिप्लोमा कर रखा है फार्मसिस्ट में या डिगरी कर रखी है वो इस post के लिए eligible होंगे चाहिए आपने डिप्लोमा किया है या फिर आपने डिगरी की है प्लस टू लेकिन आपकी वो science में होनी चाहिए और साथ में आपके जो है pharmacy council की state के साथ registration होनी भी अनिवारे रहेगी language teacher की बात करें तो इसमें भी जो है तीन चार criteria जो है इनकी तरफ से दिये गए है इस criteria में से आप किसी भी एक criteria को जो है fulfill करते हैं तो आप इस post के लिए eligible होंगे साथ में आपके पास जो है language teacher का test qualify होना अनिवारे रहेगा शास्तरी की बात करें तो शास्तरी के लिए जो है शास्तरी इसमें मांगी गी है 50% कम से कब marks के साथ और इसके साथ जो है आपके पास शास्तरी का test क्लिए होना भी अनिवारे रहेगा लास्ट जो विकेंसी थी वो plumber की थी plumber के लिए जो है metric या highest country आपके पास पास उट होनी चाहिए उसके साथ आपके पास ITI plumbing का जो है तीन वर्ष का experience होना ITI पास उट होने के बाद अनिवारे रहेगा तबी आप इस post के लिए eligible होंगे application fees की बात करें तो journal और OBC category के लिए जो है 500 रुपया रखीगी है और SC और ST category के लिए जो है इसमें 300 रुपया फीज रखीगी है age को अगर हम लोग बात करें तो 21 से 30 साल जो हमने age रखी है इसकी age इसके बार में बताया है इसकी जो cut of date रहेगी वो 20 जनवरी 2023 रहने वाली है यानि कि अगर 20 जनवरी इससे पहले अगर आप 21 साल complete नहीं करते हैं तो भी आप इस post के लिए eligible नहीं होंगे अगर आप 30 साल से अधिक हो जाते हैं तो भी आप इस post के eligible नहीं होंगे और application fees की अगर बात करें तो application fees अगर आपको pay करनी है तो आपको जो है इस बत इनकी स्क्रीन पे ये जो link दिखाई दे रहा है इस link को जो है आपको google पे type करना हो और इस link पे जाके जो है आपको ये application fees जो है वो pay करनी होगी जैसे ही आप application fee पे करोगे तो इनका जो application form आएगा वहां से या payment का performa जो आएगा उसकी slip जो है आपको साथ अपने पास download करनी है उसका printout निकालना है और जो है इनको वो application form के साथ PDF बनाके भेजनी होगी उसके बारे में भी अब हम लोग आपको बता रहते हैं कि इसको apply करने का जो process है वो online तो रहेगा लेकिन online जो है आपको कोई google link नहीं दिया जाएगा जहां पे जो है आपको application form की detail भरनी होगी आपको simply इनका application form है डाउनलोड करना होगा इनका जो application form है वो आप हमारी official website himindia.com से डाउनलोड कर सकते हैं himindia.com पे जो है आपको ये PDF भी मिल जाएगी जिसमें से आगर आपको किसी परकार का doubt है तो आप उसको clear कर सकते है रीड करके साथ में जो है application form भी मिल जाएगा उस application form का print out निकालेंगे उसके साथ जो है इस application fees का परफोर्मा निकलेगा उसको आप साथ में attach करेंगे और जो essential documents आपकी qualifications से rated मांगेगे है उसको साथ में attach करेंगे और single एक PDF मनाएंगे या jpg format की file मनाएंगे उस file को जो है आपको फिर इनको जो है इनके दियेगे इस mail address पे जो की है recruitment.gutog.gmail.com इस पे जो है आपको email करना होगा याद रखीगा email के इलावा कोई भी और माध्यम जो है इनकी तरफ से जो है application मांगने के लिए सभिकार नहीं किया जाएगा सिर्फ online gmail के माध्यम से ही इस post के लिए आप आवेदन कर सकते हैं वो इसको जो application form fill होने की जो date सी वो 14 December 2022 से जो है शुरू हो चुकी है और 21 जनवरी 2023 तक जो है आप इन post के लिए आवेदन कर सकते हैं जिस email id से जो है आप इनको mail करेंगे उसी email item यह जो है आपके application form की scrutiny की जाएगी उसको shortlist किया जाएगा जो eligible candidate होंगे उनको email id के तरू से ही call letter या फिर जिससे आप admin card बोलते हैं वो उनको mail के माध्यम से जारी किया जाएगे तो यह बहुत important process है कि आपने इस post के लिए कैसे आवेदन करना है तो इसमें अगर आपकी selection की बात करें तो selection के लिए जो है आपका 85 marks का multiple twice question paper आएगा आपको जो की one and half hours का होगा day time जो है आपको फ्रू email के माध्यम से ही बताए जाएगी जब return test होगा तब आपको जो है अपना date of birth और id proof और साथ में जो है recent password size photographs अपने साथ लेके जाने होगे इसमें जो weightage रहेगी वो 100% weightage जो है आपकी merit list की जो है final exam के उपर ही रहेगी मतलब merit list जो आपकी बनेगी उसी के basis पर आपकी selection होगी और candidate को जो है note करना होगा कि यहाँ पे penalty भी रहेगी यानकि negative marking भी रहेगी जो भी आप wrong questions जो है इसमें attempt करेंगे और जो plumber का इसमें भरतिया निकलिया उसके लिए आपका एक skill test भी इसमें लिया जाएगा जो कि सिर्फ आपका qualifying in nature होगा जो कोई भी candidate जो citizen है इंडिया के वो इस post के लिए eligible होंगे यानकि ऐसा compulsory नहीं कि आप ही माचल से या तब ही आप इस post के लिए apply करना चाते हैं अगर आप एक से अधिक post के लिए apply करना चाते हैं तो आपको जो है अलग अलग से इन post के लिए आवेदन करना होगा अलग अलग से आपको application fees पे करनी होगी provision के बारे में हमने आपको पहले ही बताया कि दो साल का इसमें provision रहेगा salary जो है आपकी same रहेगी उसके बाद आपकी satisfactory performance को देखते हुए जो है आपको further continue आपको regular कर दिया जाएगा किसी परकार का TADA जो है आपको written exam में आने के लिए नहीं दिया जाएगा और इसमें कुछ और important point बताया है कि कैसा जो है आपका form reject हो सकता है और कौन-कौन से जो है आपको selection के दुरान certificate चाहिए होंगे और apply करने का process हमने आपको विस्तार में पहले ही बता दिया है कि आप कैसे आप इन पोस्टों के लिए apply करना चाहते हैं फिर भी किसी प्रकार की अगर आपको इसकी PDF प्रीड करने की जरूरत होगी तो आप इस PDF को download करके खुद भी इसको read कर सकते हैं इस application form की copy और जो payment आप पे करेंगे इनको उसकी copy अपने साथ भी जरूर रखें ताकि किसी प्रकार की वी अगर further आपके पास inquiries आती है इनकी department के तरफ से तो आप जो है उसको sort out कर सके तो यह हमारा update था दोस्तों आज का आपके लिए इसकी slabers की बात करेंगे तो jbt के लिए आप देश सकते हैं कि 200 multiple choice का जो है आपके पास paper आएगा jbt में आपको plus two standard की जो है हिंदी आएगी gk आएगी everyday science आएगा social science आएगी current affair आएगा quant aptitude and logic के question जो है आपको पूछे जाएंगे इसी परकार से compute compounder, language teacher, शास्त्री और plumber के लिए भी यह slabers इनकी तरफ से जो है define कर दिया गया है तो ऐसे एगर आपको daily jobs rated update चाहिए तो चैनल को subscribe और वीडियो को जधिक सेदिक शेयर जरूर करें ताकि जितने और भी aspirant है उनके तक भी यह information jobs rated पहुंच सके लाल इस वीडियो मितना ही thank you for watching him in the education